तो यार हमारी एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ पे लियोनार्ड अपने होली बीस्ट पर बैठ के अब सारिफी को ढूँढने निकल जाता है। वहीं पे आसमान की ऊंचाइयों में वो अपने होली बीस्ट से पूछने लगता है, क्या तुम सारिफी को ट्रैक कर सकते हो? और उसी होली बीस्ट पे हम फिनिक्स को भी सवार देखते हैं और ये फिनिक्स और किंग का होली बीस्ट एक दूसरे को काफी अच्छे से जानते होते हैं। खैर यार फिनिक्स अब बोलने लगता है, चूंकि मैं सारिफी का होली बीस्ट हूँ तो मेरी सोल और उसकी सोल आपस में कनेक्ट है, हम एक दूसरे को महसूस कर सकते हैं। ये कहते हुए वो किंग के होली बीस्ट को सारिफी तक जा पहुंचने का रास्ता दिखाने लगता है। कहानी इलिया पे जाती है जो कि एक घोड़े पे सवार सारफी को उठा के कैसल से काफी दूरी पे आ जाता है। इससे क्या मालूम होता वो चलते चलते यहाँ तक हाइनिया टफ बीस्ट की गुफा में घुस जाता है। वहाँ पे अब उसके रास्ते में कुछ हाइनियास बीस्ट उसका रास्ता रोकने लगते हैं और यहाँ पे मुस्कुराते हुए वो सारे बीस्ट कहने लगते हैं, अरे वाह, काफी दिनों बाद एक इंसान यहाँ पे आया है। और ये जो बीस्ट वगैरह होता है सबसे ज्यादा शौक से इंसानों में फीमेल्स को खाते हैं। और आप इलिया के हाथों में सारफी को देख के वो बोलने लगते हैं, अरे वाह भाई सुन, हम तुझे यहाँ से जिंदा निकलने का मौका दे रहे हैं, पर तुझे इस फीमेल को यहाँ पे छोड़ के जाना होगा ताकि हम इसकी हड्डियां तक चबा सके। बस ये उसके कहने की देर होती है कि इलिया अपने गुस्से को कंट्रोल ना कर पाता। इसी बीच में अब सारिफी भी जो जो आंख खोलती है वो सिर्फ और सिर्फ बीस्ट को कटते हुए देखती है। तभी एक नन्हा बीस्ट अपने बाप को मरता देख के उसके रास्ते में आ जाता है, पर यह देख के भी इलिया जर्रा भी ना रुकता। यहाँ तक वो इस बच्चे समेत उसके बाप को काटने को जा रहा होता है कि पीछे से अब ऐनी मौके पे आके सारिफी रोक लेती है उसे। जिसके बाद सारिफी चिल्लाते हुए उन बीस्ट से कहने लगती है, यही है तुम्हारा मौका, यहाँ से भाग निकलो। उनके चले जाने के बाद सारिफी इलिया से पूछने लगती है, आखिर क्यों, वो तो एक नन्हा बच्चा था। तो इलिया अपनी कातलाना बड़ी निगाहों से उसे घूरते हुए अब उसका जवाब देने लगता है, वो चाहे ज़रूर इस वक्त मासूम है, मगर जब वो बड़ा होगा वो भी उन्हीं की तरह चूतियां खिलाएगा। सारिफी, चाहे तुम जितनी मर्जी इस कड़वी सच्चाई को झुटला लो, मगर सारिफी काफी दुख बड़े अंदाज में कहने लगती है, मगर इलिया, एक वक्त में तुमने कहा था कि तुम इसलिए स्ट्रांग बन रहे हो ताकि तुम कमजोरों को बचा सको। तुमने कहा था कि तुम सिर्फ उन बूढ़े बीस्ट से लड़ोगे और, और उसी इलिया को मैं जानती हूँ। तो इसके आगे से भी इलिया बोलने लगता है, आह, क्योंकि उस वक्त मैं एक नादान बच्चा होता था। बीस्ट ने तुम्हारी आंखों पे पट्टी बांध दी है और चाहे मुझे इसके लिए एक एक को क्यों ना मारना पड़े। सारिफी अब हैरानगी से सवाल पूछने लगती है, पर मेरे लिए इस हद तक तुम क्यों जा रहे हो? तक कुछ सुनने के बाद वो सारिफी का हाथ पकड़ के पास में ही मौजूद एक बीस्ट के बेड पे फेंक डालता है। उसके ऊपर आके उससे चेहरा से चेहरा मिला के उसे बोलने लगता है, क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ सारिफी, तब से करता आ रहा हूँ जब से हम छोटे थे। इतना कुछ सुनने के बावजूद भी सारिफी अब उससे बोलने लगती है, मुझे माफ करना इलिया, मगर मैं तुम्हारे जज्बात को कबूल नहीं कर सकती। तो सब सुनने के बाद इलिया के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। सारिफी इसके साथ ही साथ उससे ये भी बताती है, मैं तुम्हारी आंखों में इस वक्त तो खैर फिलहाल नफरत ही देख पा रही हूँ, जो कि मुझे अंदर से तोड़ रही है और मुझे डरा रही है। ये बातें सुनने के बाद इलिया का जैसे सर ही गुम जाए। सारिफी एक बार फिर से उसे बताने लगती है, मैं तुम्हें ब्लेम नहीं करती कि तुम इन बीस्ट वगैरह से नफरत ना करो, जबकि इन्होंने तुम्हारे होम टाउन को तोड़ दिया था। मगर मैं तुम्हें इतना ज़रूर कहूँगी, सारे बीस्ट एक जैसे नहीं होते, बिल्कुल इंसानों की तरह बुरे और अच्छे दोनों में पाए जाते हैं। ये सच है, ऐसी दुनिया की उम्मीद करना जिसमें ह्यूमन और बीस्ट आपस में ना लड़े, ये सच्चाई से काफ़ी दूर है। बीस्ट के जो किंग है वो फिलहाल तो एटलीस्ट हालात को बेहतर कर रहे हैं। अंदर से इतने सख्त नहीं है जितने के बाहर से बनते हैं कि अपना रौब और दबदबा बरकरार रख सके। इस वजह से लोग डर के मारे उनके ऑर्डर्स फॉलो करते हैं और इस तरह वार नहीं हो रही। जरूर अगर तुम अभी भी नफरत करते हो तो करते रहो, लेकिन एटलीस्ट मुझ पे भरोसा रखो जो मैं तुम्हें कह रही हूँ किंग के बारे में। तो इस पर इलिया भी बोलने लगता है, ये सच है कि ह्यूमन में भी बुरे लोग होते हैं, मगर बीस्ट वगैरह इन सबसे बढ़ के है। क्या मालूम वो खून की बदबू मेरी आंखों के सामने मेरे प्यार करने वाले छीन लिए गए। हाँ, वो मनहूस दिन तीस साल पहले। ये कहते हुए हमें इलिया का एक पास्ता दिखाया जाता है जहाँ पे वो कुछ गुंडों को भगा देता है जो कि उसकी बहन को तंग कर रहे होते हैं, उसकी छोटी बहन को। यहीं पे उसकी छोटी बहन रोते हुए कहने लगती है, ये लोग मुझे कह रहे थे कि तुम लोगों ने मुझे अडॉप्ट किया क्योंकि मेरे बालों के कलर्स तुमसे काफी डिफरेंट है और एक दिन बीस के वर्ल्ड में मुझे सेक्रीफिशियल के तौर पे चुना जाएगा। ये कहते हुए वो रोने लगती है, पर इलिया उससे समझाता है किसी बीस्ट के मेरे होते हुए मजाल तक नहीं होगी कि वो तुम्हें छुए। उस वक्त पहले ही उनके डैड मर चुके होते हैं और अचानक से उसकी मॉम एक दिन बाहर से आती है और वो काफी ज्यादा परेशान लग रही होती है। जल्द से जल्द अपने बेटे को किसी क्लोजेट में छुपा देती है और वो उन्हें कहती है कि बाहर मत आना। थोड़ी देर में हमें मालूम पड़ता है कि इनके विलेज पे बीस्ट का हमला हो गया है। इसी तरह बीस्ट इनके घर में घुसते हुए इनकी माँ को मार डालते हैं और यहाँ तक उन्हें ज्यादा वक्त ना लगता कि इलिया और उसकी बहन को भी वो ढूंढ निकालते हैं। जैसे कि बीस्ट वगैरह फीमेल बीस्ट को काफी शौक से खाते हैं, वो उसकी आंखों के सामने, इलिया की आंखों के सामने उसकी बहन को कच्चा चबा जाते हैं। इलिया अपने टीचर की मदद के कारण कैसे ना कैसे करके यहाँ से निकल जाता है। सब कुछ खोने के बाद इलिया की नजर जाती है सारिफी पे, जबकि उसके पास दोबारा से सारिफी आने को जा रही होती है तो उससे लग रहा होता है कि अब बीस्ट ने दोबारा से उससे सारिफी को छीन लिया है। दोबारा से एक बार वो फिर से सब कुछ खोने को जा रहा है। कहानी प्रेजेंट पे आती है और वो कहता है इसी वजह से मैं एक एक बीस्ट को मिटा दूंगा, क्योंकि जब तक वो जिंदा है हम दोनों कभी एक साथ खुशी से नहीं रह सकते, चाहे वो किंग हो, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो बूढ़ा हो, मैं सबके सबको मिटा डालूंगा, मार डालूंगा। और अब कहीं जाके सारिफी को एहसास होता है कि हाँ यार उसकी जो नफरत है और उसकी जो अफसुर्दियत है बीस्ट को लेके वो एक कम्प्लीटली डिफरेंट लेवल पे है। इतने में इलिया सारिफी को यहाँ पे बांध देता है क्योंकि लियोन हार्ट यहाँ पे पहुंच चुका होता है और वो अब बीस्ट से बोलने लगता है अगर तुम सारिफी को वापस चाहते हो तो आके मुझसे लड़ो। और ये कहने की देर होती है अब दोनों के बीच में बैटल शुरू होता है। एक तरफ वो दोनों लड़ होते हैं, उतने में फीनिक्स उसके पास आके हेलो बोलता है सारिफी के पास। सारिफी अब यहाँ पे बोलने लगती है फीनिक्स मुझे इसी लम्हे में खोलो। तो फीनिक्स इस पर बोलने लगता है वो तो मैं कर दूंगा, पर तुम क्या करोगी, इन दोनों को रोकेगी? वेल कभी कभार हमें प्रोफेशनल्स के हाथ में उनका काम छोड़ देना चाहिए। सारिफी फिर फिक्रमंदी से बोलने लगती है, मगर इसका तो इलिया। यहीं पे आगे से फिनिक्स बोलने लगता है, हाँ ठीक कहा। वो खुद भी ये बात जानता है कि वो किंग ऑफ द बीस्ट के जाट के बाल तक नहीं उखाड़ सकता। वहीं पे इलिया अपनी जान लगा के किंग ऑफ द बीस्ट पे टूट रहा होता है, पर वो यहाँ पे जर्रा सा भी सीरियस नहीं होता। जो देख के इलिया अपने मन में बोलता है, वो सिर्फ स्ट्रॉन्ग नहीं है बल्कि वो मेरी मूवमेंट को किताब की तरह पढ़ रहा है। मैं इससे लड़ने के काबिल तो नहीं हूँ, मगर इसका यह मतलब नहीं कि मैं यहाँ पे हार मान लूँ। ना, फिर से उस दिन की तरह मैं सब कुछ खो दूंगा, मेरे पास कुछ नहीं बचेगा। और ये कहते हुए वो दोबारा से लियोन हार्ट पे टूट पड़ता है। और इसके लिए लियोन हार्ट का सिर्फ मामूली सा ओरा का प्रेशर ही काफी होता उसे उड़ा के फेंकने के लिए। और उसी लम्हे में उसी लम्हे में लियोन हार्ट नोटिस करता है सारिफी का वो अफसुर्दा सा चेहरा, जिसे देख के लियोन हार्ट को काफी बुरा लगने लगता है। वहीं पे इलिया इस लम्हे की तलाश में होता है, कब ये कि कब ये मुझ पे भड़क उठेगा सारिफी के सामने, मुझे बुरे तरीके से मारेगा, खाने की कोशिश करेगा और तब कहीं जाके सारिफी के अंदर एतमाद की पट्टी उतर आएगी। उसे तब मालूम पड़ेगा कि ये बीस्ट कितने खतरनाक होते हैं। चलो भी अब मेरी जान भी ले लो। और ये कहते हुए वो लियोन हार्ट पे जो जो अपनी सॉर्ट से वार करता है, लियोन हार्ट जानबूझ के उसके रास्ते से नाटता, यहाँ तक उसकी सॉर्ट लियोन हार्ट को काटते हुए उसके अंदर चली जाती है। फिर यहीं पे लियोन हार्ट उसे बताने लगता है,
वो इसलिए है क्योंकि सारिफी को मैं अफसुर्दा नहीं देख सकता और ना कि मैं पीछे हटूंगा। सारिफी को मेरे हवाले कर दो।
मैं अब फिनिक्स भी फौरन से सारिफी को खोलता है। सारिफी रोते हुए जाके फौरन से लियोन हार्ट को हग करती है। और अब असल में जो इलिया एक गंदा सा रूप दिखाना चाह रहा था बीस्ट का, वो उसने खुद इंसानों में ही दिखा दिया। हार्ट का बहता हुआ खून देख के सारिफी बहुत जोर जोर से रोने लगती है, जो देख के इलिया को याद आने लगता है कि उसने वादा किया था कि सारिफी से कि जो भी उससे रुलाएगा वो उसकी हड्डी तोड़ देगा। यूं ही उसे एहसास होने लगता है कि अब जरा देखो तो सही कि उससे रुलाने वाला यहाँ पे कौन है। तभी लियोन हार्ट उसे बताता है, फिक्र मत करो, हम इंसानों से काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, इतने मामूली जख्म मेरी जान नहीं जाती। और अब यहाँ पे इलिया खुद को कसूरवार ठहराता है, उसका दिमाग फट रहा होता है इस गम से। अगर लियोन हार्ट उससे माफ कर चुका होता है तो सारिफी भी जाके उससे गले लगाती है और वो उससे कहती है कि तुम बचपन से मुझे बचाते तो आ रहे हो, उसमें कोई शक नहीं, खुद को माफ कर दो। तुम बचपन से खुद को माफ नहीं कर पा रहे, तुमने अपनी बहन को जब खोते हुए देखा, पेरेंट्स को खोते हुए देखा, उसके लिए भी तुम खुद को कसूरवार ठहरा रहे हो। वक्त आ गया है कि तुम खुद को माफ कर दो, मुझे बचाने के लिए शुक्रिया। इलिया भी रोते हुए अब सारिफी को गले लगाता है। तब तक सुबह का सूरज इनके सरों पे टूट आता है। इन्हीं सब में सारिफी का फिनिक्स भी उसे हील करने लगता है। अब यहाँ पे फिनिक्स सारिफी के लगभग सारे ऑर्डर्स को फॉलो करता है। यार लियोनहार्ट यहाँ पे सारिफी को इजाजत देता है कि वो इलिया के साथ बॉर्डर तक जा सकती है। जो सुन के इलिया बोलने लगता है, वैसे तुम किंग ऑफ द बीस्ट होने के नाते एक धब्बा, वैसे बचपन से मुझे किसी ने नाम तो नहीं दिया, लेकिन अब मेरा नाम है लियोन हार्ट।
इसका मतलब है ब्रेव हार्ट, और ये मुझे किसी ह्यूमन ने दिया था। वेल, ये जिस शख्स की बात कर रहा है जिसे इसे नाम दिया वो कोई और नहीं बल्कि सारफी खुद है। लेकिन जाते जाते भी एलिया काफी अक्कड़ दिखाते हुए कहने लगता है, अगर तूने सारफी को रुलाया तो मैं तेरे पीछे हाथ धो के पड़ जाऊंगा।
लियोनहार्ट भी इस पर बोलता है, तुम इसकी फिक्र मत करो, मैं इसे दिमाग में रखूंगा।
जिसके बाद सारिफी उसे अपने होली बीस्ट पे बिठा के अब फौरन से बॉर्डर तक चली जाती है उसके साथ। जिसके बाद जाते जाते इलिया सारिफी से माफी भी मांगता है जो भी मुश्किलात उसने खड़ी की। अभी भी इलिया का दिल बीस्ट वगैरह से काफी नफरत करता है, मगर वो सिर्फ और सिर्फ सारिफी के फैसले पर यकीन रखता होता है। और जाते जाते वो यहाँ तक सारिफी को गुड बाय किस भी देता है, बताने के लिए कि उसके दिल में अभी भी उसके लिए काफी ज्यादा फीलिंग्स है। सारिफी उसे दोबारा देखने की भी ख्वाहिशमंद होती है। तो इलिया एक मुस्कुराहट चेहरे से बोलता है, तुम्हारे लिए तो मैं दोज़ख तक आने के लिए दोबारा तैयार हूँ। और इसी के साथ हमारी एपिसोड यहाँ पे खत्म होती है।